नमुश्कार दोस्वों रोजना राजशी फल दगने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइगन को प्रेश कर दें ताकि दोस्वों आपकी राजसे से जुड़ी सभी जानकारियां शबसे पहले आप तक पहुंश के और आप उन देखकर अपने जीवन के उ मारत रणाफ से देर चारिश उक उप का मनाएं तो ले दोस्वों इसकेके साथ बात करते हैं यही गहों कितिती केचिर होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन शभी कशोरेप्कि में ऊपको छाव धने ना होगा और आफिर कौन कौन आपके से कारी आप के लिए भाग शा होंगे यश में आपको लब लाइब श्वास्त के रियर और धनके सद्धे के रहेंगी शाथ ही दोस्तों वीडियो के मद्ध में आप शभी के लिए बहुत ही अच्छे पिचार दिये गए हैं जिने आप ज़रूर दिखेगा आपको काफी अचा लेगा तो यह दोस्तों बात क करते हैं दोस्तों दिन मंगलवार का दिन रहेगा शुक्ल परच के गात्से तीठी रहेगी और अन्राधा नमकर दिन नचत रहेगा दोस्तों दिन योग की बात करें तो शुकुल नाम का योग शुब शाम के शाध बचकर 35 मद्ध रहेगा उसको परांती ब्रहम नाम का काम्याबी मिलने के बाद रास्ते सीधे हो जाते हैं यदी कोई आप पर वेंग करता है तो बुरा मत मानो वेंग शफल लोगों के खिलाब अशफल लोगों का हतियार होता है दोस्तों काम्याब इंसान भले ही खुश नो हो, कुश रहने वाला इंसान काम्याब जरूर होता है दोस्तों तुम हारो या जीतो कोशिस मत छोड़ो, खुलते हैं दरवाजे खट-कटाने के बाद ही दोस्तों अगर मंजिल पाना है तो अपना रहनुमा खुद बनो, वो अक्सर भटक जाते हैं जिने कोई सहरा मिल जाता है अपने ताकत के साथ लड़ो, अन्य की कमजरियों के साथ नहीं, क्योंकि सच्चे सफलता खुद के प्रयाशों में नहीत है, अन्य की हार में नहीं काम्याब लोग अपने फैसले से दुनिया बदल देते हैं और नाकाम्याब लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल देते हैं दोस्तों चाहो और मिल जाए वो है किश्मत चाहो पर इंतजार से मिले वो है समय चाहो पर समझोते से मिले वो है जिन्दगी चाहो और इंतजार से मिले पर समझोते से नहीं वो है सफलता तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशिफल की देनी राशिफल, दोस्तों येश में कई परकार की गतिदियों में वैस्ता रहेगी, शाति समाजिक दाइरा भी आपका बढ़ेगा, आपको बता दें कि आप किसी उसेज परिजन को हाशल करने में भी शक्षम रहेंगे, आपको बता दें, लोग आपकी योगता की येश में क जिहान रखें कि जराशी लपरवय आपको लक्ष से बटका सकता है, तो दोस्तों येश में इन बातों पर आप गौर करें, दोस्तों मन को शमित रखें, तथा नकार्तमग परविरती के लोगों से दूरी बना कर रखें, तो आपके लिए उतना ही बैतर होगा, दोस्तों य किसी वरष्ट व्यक्ति की शला वशले उनमें शुधा रहेगा, और इसको प्रांथ दोस्तों येश में आपके लिए जो समय होंगे आपको बता दें, कि दोस्तों यात्रा से समधित निरलेस में थोड़ा बदलाव आशकता है, यात्रा करते शमें महत्मुन दस्तेवेज औ आपको बता दें, कि आपके लपरवाय के वज़ेशे येश में नुक्सान होने की अशंका भी बन रही है, तो दोस्तों खाशकर आपको बता दें, येश में आपको इनसे सावधन रहने की आवशकता होंगी, इसलिए दोस्तों सतरक्ता जरूर रखे, परिवार के शाथ वक आपको बता दें, घर में नवीन वस्तो के खिरदारी भी समभ हो सकती है, किसी मित्र के दुख दर्द में या फिर उनके तकलीप में उनकी शाता करना आपको इश में आत्मिक खुशी भी परतान करेगा, किसी प्रवाव शाली व्यक्ति के शाथ संपर्ग भी आपके बढ़ क्योंकि दोस्तों ये जो समय है आपके लिए अकास्मक्ति कुछ खर्ची आपके शामने आएंगे, योजना को जो है किरनुइत करने में कुछ परिशानी भी श्में आजश में आजश में आपको बता दें, कि दोस्तों काम चाहे जो भी हो, उनकी गती आगे बढ़ते रहें और पश्तिती को आप अपने पक्ष में कर भी पाएंगे, आपको बता दें कि पेसे से समय तकलीफ हैं कम भी होगी, क्योंकि दोस्तों आप अपने कारियों में बहुत अधिक तरीके शे ध्यान को केंदरित भी कर पाएंगे, परिवार की वेक्ति के दोरा आपेचित लाव म मिल पाना एश्मे के लिए बहुत ही कठिन हो शकता है, फिर भी दोस्तों वेक्ति के प्रती मन में बढ़ते हुए रोज को खुद पर हावी न होने दें, इस बात का ध्यान रखें, आपको बता दें कि दोस्तों आपके अंदर बना गुश्या और मानसक तकलीफ होने के वज होगी, तता अपने फेशले श्वेंग लेने की हिम्मद भी बढ़ेगी, आपको बता दें कि घर के बड़े श्रदस्यों का श्रयोग और पिर्शला आपकी उन्नती में शायक सावित होगी, आपको बता दें यह अपने अंदर शक और वहम जैसे इस्तिती नौ उत्पन होने इसको प्राहन दोस्तों यह श्रमाई, आपके लिए जी समयोंगे, दोस्तों आपको बता दें कि बेवज़ा खर्चा होने की अशंकातु बन रही है, इसलिए कोई भी खर्चा करने से पहले सोच समझ कर निरले लेने का अवशकता होगा, नहीं तो दोस्तों आपको बात में पज़ताना भी पढ़ सकता है, इसलिए दोस्तों हलबड़ी में निरले नो ले, ना ही पूरी बात को जाने, बिना बोजे निरले ले, तो दोस्तों बहुती शतरक्ता चाहे निरले ले, यह श्रमी आपके लिए बहुती महत्पुन होगे, और इसको प्राहन दोस्तों यह श शकात्मक परिवरतन भी लाएगी, कोई भी महत्पुन निरले लेने से पहले उसके बारे में सोच विचार अवश्य करें, आपको अवश्य उचित सुप परिणाम प्राप्त होंगे, त्यान रखें कि दोस्तों बहुत अधिक आत्मिश्वास भी आपके लिए दिक्कत उत् सकती है, इसलिए यश्मे सांत चीत तरीके से पस्तिती का मनन करें, आपको बता दें उसके बाद ही कोई कदम उठाएं, घर के बड़े बुजरों की किसी भी बात की जो है अवहलना ना करें, क्योंकि ये आपके लिए महत्पुन होगे, और इसको प्राहत दोस्तों यश्मे आपके लिए जो समय होगे आपको बता दें, कि पिजले कोई श्मे में घटी घटनाओं की वज़ए से ये श्मे आपको फिर से तकलिप होने की अश्मे का बन रही है, जिसके वज़ए से पूरा दिन, पूरा जो श्मे होगा आपके लिए, इनसे समधित नई उजना कर सकते हैं, आपको बताते हैं कि किसी महत्पुन बात को सुलजाने का मार्क भी आपको प्राप्त होगा, इसलिए भावनत्तों के तकलिप से दूर ना भागे, इसको प्राम दोस्तों ये अश्मे में अगर आपकी केरेड को लेकर बात करें, तो दोस्तों वयशाह की के लेंदे शमेंदी कोई भी कारी ना करें, दोस्तों ये आपके लिए यश्मे मेहत्पुन होगे, तो इस बात पर गौर करें, और इसको प्राम दोस्तों ये वयशाह की दियां शमान ही रेंगी, ये विस्तार शमेंदी उजनाओं पर पिचार बिमर्श भी होगा, नई पा मेहत्पुन लोगों से शम्बंद आपके लिए नई उपलगदियां का परदान करेंगे, प्रतु ये राज की मामलों को लेकर सचेत रहना आपके लिए जरुई होगा, और फिस में बहुत अद्वा उच्छ अधिकारी से कहा सुने भी हो सकती है, इस बात पर गौर करें, य आपके केरियर के लिए जो समयोंगे, दोस्तों आपको बता दें कि वह विशाय में अस्थान परवर्तन की संभावना भी बन रही है, आर्तिक जत्ती बैतर बनेंगी, टेक्स, लॉंज जैसे मामलों में कुछ उल्जने अभियूत पनों सकती है, नोकरी पेशा व्यक्तियों की परदोस्तियों की अफ्षर बन रहे हैं, इसलिए अपने कारी को पूरी निष्टा से करें, क्योंके दोस्तों अगर आप से समभनों में भी मजबूती आने वाली है, इसको परादौ योश्यों में आपके लव लाइब के लिए जिवन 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 के ल प्रांद दोस्तों यह श्मी आपकी लव लाइप के लिए आपको बता दें विवायत जीवन को मदूर बनाई रखने के लिए आपको प्रयाश करने होंगी क्योंकि दोस्तों आपका गुषा इसमे प्रेम शमवनों में तरकराण उद्पन कर सकता है इस बार पर गौर करें शा श्वास के लिए श्मी में बहतर होंगे इसके साथ ही कुछ नकारत्मक विचार भी आपके उपर हावी होंगे जिनका अश्र आपकी कारश्मता पर भी पढ़ेगा meditation तदा योगा भी आपको अपने दिंचरिया में शामिल करना चाहिए दोस्तों ये भी आपके स्वास के लिए श्मी में बहतर शावित होंगे और इसको प्राण दोस्तों ये श्मी जो है कबजियत और गयस की समस्या भी आपको परिशान कर सकती है शात्विक चीजों का शे भागिशाली रंग रहेगा पीला और भागिशाली अंक रहेगा एग